कि आपके पास क्योंकर कर सकते हों लेकिन में रिकमेंट करूंगा जीरो से लेके 90 तक जो आपके पास पास पैसल एंगे जैसे जिए इन पर आपको रेडियन और याद करने तो बहते हैं आगे आपको काफी काम आएगी ठीक है लेकिन अगर किसी वह शौक ना हो तो कैसे यादफ नहीं शुरू शुरू में वह रिकाम आएगी बात में आपको खुद ही आदो तरहें तो कंसीडर क करते हैं डिग्री के अंदर तो बाई जीरो डिग्री कह भी इंग्रम कर लो है 60 डिग्री। टीम के जिए बात करते हैं रिडियन कि याद होनी चाहिए जी निए जी रिडियन के बहाबर होता है पाई पाई भाई इसको नहीं करके भी कर सकते हो लेकिन ताइम नहीं जो आपको जिन्दकी में में बहुत नजर रहें कि अगर आप इंजीनिंग लोंगे क्योंकि तो मतलब मैद की जान है कुछी है तो हर कॉंसर्ट में कुछी भी होती है तो यह काफी काम की याद कर लो तो बहुतर है कि नाइटी डिकरी कि इतने रेडिन के मेराबर है पाइब डू आपको कुछ करना ना कि क्या होती है काट की क्या होती है जेसे लिए इक ये इस्में प्रिक है जो साइन के लिए वेलेड号 के लिएए डिक को काफी मजें आईगा कि बहुत है कि हम अभी किको सपलकेक आप आप कूती मूं एक सब्सक्राइब करें कि एक सब्सक्राइब करें कि हम साइन के डिसक्स करते हैं सबसे पहले अगर आपने साइन जीरो निकालना हो तो आपने बस क्या कर रहे हैं इस एक सबसे पहले एक सब्सक्राइब और पिरक्स के जगां तो इस च्सेयरो हो जाएगा तो इस योजाए गांट यह पांट घूए अधरूट फॉर्ट रूंट आपको तो आपको साइन की याद अखने की जरुरत नहीं इस ट्रिक्स से आप निकाल सकते हो आपको याद अखने है रूट एक्स अपॉट करो अपके पास असानी से सारी साइन की वैलियूस जो है वह आ जाएगी बताव के बास समझाएगे सबको यार उसके लावा ट्रिक्स हैं लेकर वो ट्रिक्स में बताई थे रहा एक तो टाइम बहुत बच जाएगा दूसरा आपके पास कल्कुरेटर है लेकिन मैं आपको हल भी बता रहूं कि अगर आपको शॉक हो कि लेट से साइन 330 डिग्री आपने निकालना है या साइन 225 डिग लिए जबरत नहीं है ना इस सवाल आते हैं क्योंकि होता है आपके पास है अचा अब साइन अगर आपने याद कर लिए ना फिर आपको मसना नहीं है साइन याद होगे पर इस नहीं कॉस नहीं बड़े मज़े से आएगा जो साइन की वैल्यू सीधे दरीगे से लिखी है न वहां पर पॉट्टे तरीके से लिखतो है याँ यहां पर निखतो है याँ पर दो बनाते हैं बहुत नहीं है यह यह लगती है यहाद आती है अच्छी लगती है मैं इसको यूज भी नहीं करता मुझे पता याद भी नहीं थी खुद मेरा भी सोच के बनाईए तो यह आपको वैसी वैलिव जाओ जाएगी आपको कोई ट्रिक को रखने की जुरुरत ही नहीं मुझे कोई हाथ वाली है कोई चीज नहीं पता है सबकी तो शुरू कि अगर आ अगर देख देख के हैं इसको याद कर आउसा लेता है लिए तो ने काल यह वाईडवान वाउस गए गरता 소Does फालता चीज हिसे उतलं सब्सक्राइब निकालना बड़ा है लिए इनंदों को डदिवाईट करोगे तो आनसरिम हो तो इस तरीके से आपके बाद से टैने डालेगा जब यह तो इनके रैसिप्रोकल निकालना भी मसला नहीं है जैसे कोसायक निकालना है कोसायक 30 डिगरी क्या होगा साइब अपान टू होता है तो कोसायक 2 अपान वन हो जाएगा मतलब तू इसी तरह कोसायक हो जाएगा टू अपान रूट तो इनके रैसिप्रोकल में वैल्यू को चेंज रैसिप्रोकल करना होता है तो आपको नौमल जाद है तो रैसिप्रोकल करने आपके लिए होगा और आफ़ी बात में इसे बतातों सवाल उससे इतना पूचा है इतना इतना सवाल है कि आप थोड़ा सोचो कि आपको बास समझा जाएगी बहुत उसे पूचा गया है कि अब इस चाहिए और किसी जगा पर इसे सवाल है कि सर अब जब निकालते हैं आपने हमें यह लिक्वाया है इन दोनों को जब पॉइंट में तो एक आप जब और और तो फर्क इसलिए है क्यूंकि क्यूंकि वह मैंत के रूस को फॉलों करता है है और मैंत का रूस यह है कि दिनॉमियेटर में कोई रचल नम्म ना हो बाद कि इसमें रेचल आया है तो डिनॉम आब कारता है इसको सिंक्लिफाइब कर देता है रैश्नलाइज कर देता है किस तरह बूर टू से मट्टिप्ट Valley कर देता है रूट टू बन से मट्टिटा होगा रूट रूट टू रूट तो तो आप यह आंसे देगा आप रूट लिखतो तब भी बात देखिए तो यहां के तो फैल ने यह लिखा दिया मस्दी हाल हो जाए यह वाला से मुझे लेकिन यह लिखा हो तो भाई एक ही चीज़ें इसको आप लोग समझ लेना अलग नहीं है ठीक है बच्चों कोई सवाल यहां तक नहीं है तो पर स्क्रेंट शॉट में लोग स्टेवल का अब इसके बाद ही आपकों की बुक में शायद कॉंसर्प नहीं है यह लेकिन अपिक एड में कहां आ सकते हैं यह को टर्मिनल एंगल का चोटी सी डेफिनेशन है इसकी को टर्मिनल एंगल अज़ा उसके पहले और चीज़ पढ़ लेते स्टेंड पोजिशन एंगल उसके प और यह से पहले पुझे हैं कॉट्रेटर सबसे इसी ऐसी कोंसेटर एंगे उसका अब कॉटरेटर एंगेशन का इंगे वाइक्सिस के ऊपर है बैसे जीरो डिग्री वन एक्टी डिग्री इसी दरह थी सिटी डिग्री यह जतने एंगल एक्सके ओपर है यह भी क्वाद कि यह सब एंगल के दर्मयान है जैसे नाइटी डिग्री फर्स और सेकंड के दर्मयान है किसी क्वाइट में करते हैं यह एक से यह एक से उपर लाइग कर रहे होते हैं इनको आप बोलते हो अब आगर इसके उपर व है उन् pea को ठारण ऑनाप अन्ति गोंसे में संग्रlles उते हो ओते हैं जिस एंगल करख वार्ट यह है यह वह पर है तो विभ्रश के उपर है जिसक पाजिट यह पालिव एक से उकर है उसके ईंजल जिसका वार्ट के रहा है वह जहां से नचा बन रहा हो वह किसके उपर हो X-axis के उपर हो इन अधर वर्ड जहां से बन रहा है वह पॉज़िव X-axis हो और एंगल बना और टर्मिनल साइट कहीं भी हो सकती है अब यह बना है इस एंगल को क्या बोलोगे स्टेंडर्ड पुजिशन इसका वर्टेक्स वरिजन पे इनिशल साइड पॉजिटिव X-axis के उपर है और टर्मिनल साइड उसकी मूफ कर रही है तो यह भी स्टेंडर्ड पॉजिशन एंगल है अच्छा यह बी स्टेंडर्ड पॉजिशन एंगल बन जाएगा वर्टेक्स और बात की आप देए नहीं होती है आप क्लॉक वाइस ही बना सकते हों इस तरह भी कर सकते हैं यह भी स्टैडर्ड पॉजिशन ही होगा इनिशल साइड एक्स एक्स के उपपर है आप कुछ टीचर इसको अलग करवाते लिए कि अलग नहीं है एंटी क्लॉक्वाइज और तोनों में आप स्टैडर्ड पॉजिशन ही कहते हो नॉमली ऑफिसली आप यूज करते हो नॉमली लेकिन इस वाले केस में भी आप इसको स्टैडर्ड पॉजिशन ही बहुत है क्योंकि शायद देखें के वर्टेक्स और इसाइड पॉजिटिव एक्स एक्स के उपर हो यह चालता है और आखरी है को टमिल एंगल पहाँ बहुत इसी कॉंसेट है कि जैसे एक स्टैडर्ड प सब्सक्राइब कि अगर में क्लॉक्वाइब कितना होगा अगर क्लॉक्वाइज में पूरा यहां तक जाता तो 360 होता मैं 45 निगरी उपर हूं टर्मिल डिनाज यह है तो अगर ऐसे जिनकी टर्मिल साइट सेम है गोट रूप अगर यह ऑगर मैं आप से बोलों के बताओ इसमें क्या होगा तो डिफरेंट तरीके से निकाल सकते हो को टोर्ट अमीनल कहने का मतलड़ आप इस तरह पहला तो इस तरह निगाल सकते क्योंकि यह पूरा अगा 360 फिर आप उपर जाओ तो यह क्या आप फुल रोडेशन करने के बाद दुबार आप पर आएगा तो यह एंगल किया 390 तो 390 भी को टर्मिनल एंगल हो जाएगा या अगर आप क्लॉक मैं जा रहे हो इस बाकि आप को टर्मिनल एंगल निकाल सकते हैं जैसे मैंने पहले वाले में एक रूटेशन की थी मतलब मैं यहां से स्टार्ट हुआ था जाते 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 दुबारा मैं यहां पर आया था 390 भी बन गया था आप दुबारा घूंगे यहां पर आजोंगा दुबारा 360 एंग पर चाहिए बड़ा से एक यह बड़ा सकता है कि मतलब आपको बोले के माइनस 45 डिगरी का को टर्मिनल एंगल बताओ अब माइनस 45 का को टर्मिनल कैसे बताओगे सबसे पहले आप ग्रॉपर लो फॉटिफाइव निगेटिव है तो मैंने बनाए तो यह माइनस 45 डिए अब अब इसका आपने निकालना है को टर्मिन आइंक ऑप्शन में कि लिखा होगा 315 या दिखा होगा 405 डिगरी यह तो यह यह पूरा एंगल क्या होगा 315 तो 315 जो है वह इसका को डर्मिल एंगल यह था क्लॉक्वास अगर आप एंडी-क्लॉक्वास आओगे तो एंडी-क्लॉक्वास जो एंगल है 315 जो है यहां पर भूट्र मिला नहीं होंगे क्योंकि दूसरें लिखा वे चार्सो पांच दिग्री यहां पर तो दिखने में लग रहे हैं इसकी टर्मिनल नहीं हो सकता इसी तरह 45 डिग्री यहां नहीं है क्योंकि 45 डिग्री यह बना इंगल होता है यह उपने इसी तरह माइनस-315 तो इस तरह तो यह तो माइनस-315 में इनदि आपको बतायता है अंडि प्लॉक बाएंग इंथ ठीक तो-